संपन्न हुई विश्व की सबसे बड़ी परीक्षा योगी के चक्रव्यूह में पस्त हो गया सॉल्वर गैंग। 15 एसपी, 31 एएसपी, 28 डीएसपी योगी सरकार के प्लान के सामने फेल हो गए नकल माफियाओं के पुलिस सिस्टम। चप्पे चप्पे पर तैनात थी योगी की स्पेशल फोर्स। सख्ती इतनी थी कि 16 लाख अभ्यर्थियों ने छोड़ दिया पेपर। जी, यूपी पुलिस सिपाही के साठ पदों पर सीधी भर्ती के लिए भारी सुरक्षा प्रबंधों के बीच आयोजित लिखित परीक्षा पांचवें दिन भी पूरी तरह शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न हो गई। योगी सरकार के प्लान के चलते नकल माफिया पूरी तरीके से फेल हो गए। पिछले अनुभवों से सबक लेते हुए योगी सरकार ने इस बार नकल माफियाओं का तोड़ निकाल लिया और ये भर्ती परीक्षाओं के लिए एक मानक बन गया। यूपी के सड़सठ जिलों के एक हजार एक सौ चौहत्तर केंद्रों पर कुल 10 पालियों में आयोजित इन परीक्षाओं में 48 लाख से ज्यादा अभ्यर्थी शामिल हुए। परीक्षा सकुशल संपन्न कराने के उद्देश्य से सभी जिलों में उत्कृष्ट सुरक्षा और यातायात व्यवस्था के लिए पुलिस मुख्यालय स्तर से अतिरिक्त पुलिस और पीएससी बल का प्रबंध किया गया था। इसके अलावा पर्यवेक्षक ड्यूटी के लिए 15 एसपी, 31 एएसपी, 28 डीएसपी रैंक के अधिकारी भी लगाए गए थे। वैसे सुरक्षा में कुल 245 कंपनी पीएसी, 8 कंपनी सीआरपीएफ, एक सौ सैंतीस कंपनी एएसपी और 522 डीएसपी के अलावा तीन हजार आठ सौ छिहत्तर इंस्पेक्टर, बत्तीस हजार तीन सौ ग्यारह सब इंस्पेक्टर, सैंतालीस हजार पांच सौ सत्तासी हेड कांस्टेबल, छियासी हजार आठ सौ चवालीस कांस्टेबल और छब्बीस हजार पांच सौ बयासी महिला कांस्टेबल लगाए गए थे। परीक्षा की त्रिस्तरीय लाइव मॉनिटरिंग की जा रही थी, यानी कि ट्रिपल लेयर लाइव मॉनिटरिंग। इसके लिए परीक्षा केंद्र के अलावा जिला मुख्यालय और भर्ती बोर्ड स्तर व्यवस्था की गई थी। वहीं महिला अभ्यर्थियों की चेकिंग केवल महिला पुलिसकर्मियों द्वारा ही की गई। परीक्षा केंद्र और उनके परीक्षा कक्षों में प्रवेश और निकास द्वार, स्ट्रांग रूम और परीक्षा केंद्र के कॉरिडोर, इन अहम जगहों पर सीसीटीवी लगाए गए थे। सभी अभ्यर्थियों का भौतिक सत्यापन के अलावा digital photo capturing, facial recognition, biometrics और शत प्रतिशत रियल टाइम आधार सत्यापन के बाद ही परीक्षा में शामिल होने की अनुमति दी गई थी। कैमरों की मॉनिटरिंग जनपदीय कंट्रोल रूम और कमांड सेंटर के अलावा पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड द्वारा की गई। गोपनीय सामग्री की सुरक्षित अभिरक्षा के लिए विशेष स्थान ट्रेजरी और चिन्हित स्ट्रांग रूम पर पर्याप्त संख्या में सीसीटीवी कैमरे लगाए गए, जिसकी 24 घंटे लाइव मॉनिटरिंग की गई। गोपनीय सामग्री के सुरक्षित परिवहन के लिए हर केंद्र के लिए एक डेडिकेटेड वाहन और सेक्टर मजिस्ट्रेट, पर्याप्त सशस्त्र पुलिसकर्मियों तैनात किए गए। सभी केंद्रों पर परीक्षा की शुचिता और सुगम संचालन के लिए एक एक स्टैटिक मजिस्ट्रेट भी नियुक्त किया गया था। यानी कुल मिलाकर इतनी ज्यादा मेहनत के बाद ही यह परीक्षा इतनी आसानी से संपन्न हो पाई है और एक तरीके से इस परीक्षा ने आगे होने वाली परीक्षाओं के लिए भी एक मानक स्थापित कर दिया है कि किस तरीके से सारी चीजें मैनेज हों तो बिना पेपर आउट हुए, बिना नकल के ये सारी परीक्षाएं सकुशल संपन्न हो जाएंगी।